Rajasthan में तीसरा खेमा बनाने को बेताब और राजस्थान में जवानों और किसानों की बात करने वाले नेता hanuman beniwal, जो अपने बयानों के लिए अक्सर सुर्खियों में छाए रहते हैं। बीते रविवार को hanuman beniwal की पार्टी rlp का पांचवा स्थापना दिवस था और नागौर सांसद hanuman beniwal के द्वारा प्रदेश में शुरू की गई उनकी सत्ता संकल्प यात्रा का समापन का भी। लेकिन इस दौरान नेताजी का गुस्सा सातवें आसमान पर था। बेनीवाल अपने ही समर्थकों पर बार बार गुस्सा कर रहे थे। पहले आप एक वीडियो देखिए जिसमें बेनीवाल मंच पर बैठे हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन मंच का संचालन कर रहे अपने ही कार्यकर्ता पर बेनीवाल को अचानक गुस्सा आ गया और वो उठकर उसे धमकाने पहुंच गए।
उद्बोधन दें। उसके बाद हम हमारे।
इस दौरान कुछ लोगों ने उन्हें शांत करवाया। आपको यह भी बता दें कि मंच पर उनके साथ भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर आजाद रावण भी मौजूद थे। वो भी हैरान हो गए कि hanuman beniwal को अचानक ये क्या हो गया। बेनीवाल यही नहीं रुके। जब मंच पर बेनीवाल के भाषण देने की बारी आई तो आजाद समाज पार्टी काशीराम का एक कार्यकर्ता बेनीवाल के पास अपनी पार्टी का एक दुपट्टा लेकर पहुंचा। फिर क्या था, बेनीवाल उस पर भी भड़क गए। सुना आपने, hanuman beniwal कहते हुए नजर आ रहे हैं कि उनके पास नौ सिखियों की फौज है और मेरी मजबूरी है कि इन सबको साथ लेकर चल रहा हूं। आप अभी और रुकिए, पिक्चर अभी खत्म नहीं हुई है। मौका था नाच गाने का, तो hanuman beniwal ने डीजे वाले से गाना बजवाया और झूमने लगे। इस दौरान उनके समर्थक उन्हें अपने कंधों पर बिठाकर झूमना चाहते थे, लेकिन नेताजी को फिर गुस्सा आ गया। बेनीवाल ने अपने ही समर्थक पर हाथ मारते हुए नीचे उतारने का इशारा किया और फिर झूमने लगे। आपको बता दें कि राजस्थान में hanuman beniwal किसानों की, जवानों की बात करते हुए नजर आते हैं, यानी कि राजस्थान में अपनी सरकार बनाने की और कांग्रेस और bjp को कड़ी चुनौती देते हुए नजर आते हैं। देखना होता है कि बेनीवाल अपनी सरकार बनाने में कामयाब हो पाते हैं या फिर नहीं। आपका इस खबर पर क्या मानना है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। Bureau report, the fact India.
ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.